Hi developer so last part के अंदर हम लोगों ने सागा के अंदर एपीआई को कॉल करके डाटा को फेच कर लिया था। अब हम लोग उस डाटा को डिस्प्ले करने वाले हैं यूआई के ऊपर। और ये हमारा लास्ट पार्ट है redux saga with React Native का। ऑलराइट सो एक बार के लिए दिखा देता हूँ लोगों ने लास्ट वाले पार्ट के अंदर क्या करा था। जैसे हम लोग गो टू यूजर लिस्ट के ऊपर जाते हैं हमारी एपीआई कॉल होती है और कंसोल के अंदर हमें आ, हमारा डाटा गेट हो जाता है जो कि हम लोगों ने कंपोनेंट वाली फ़ाइल के अंदर लगाया हुआ है। ये मैं आपको यहाँ पे दिखा देता हूँ। इन कंपोनेंट यूजर लिस्ट के अंदर हम लोगों ने जो लगाया है तो यहाँ पे हमें हमें हमारा डाटा मिल जा रहा है। इसको अब हमें रेंडर करना है यूआई के ऊपर। इवन ये मैं आपको बहुत बार बता चुका हूँ, इसमें कोई नई चीज़ नहीं है बट स्टिल ये सीरीज़ का लास्ट वीडियो है तो मुझे लगा कि एक बार मैं आपको डाटा डाटा को रेंडर एक बार करके दिखा देता हूँ। ऑलराइट सो करना क्या है आपको, इस टेक्स्ट बॉक्स को हटा सकते हो, इसकी ज़रूरत आपको नहीं है, या फिर आप चाहो तो जस्ट एक छोटी सी चीज़ लिख सकते हो यहाँ पे। इवन इसकी ज़रूरत नहीं है, इसको हम लोग कंप्लीटली हटा सकते हैं राइट सो सबसे पहले हम लोग ये चेक करेंगे कि जो हमारे यूज़र लिस्ट है, इसके अंदर कुछ डेटा है या नहीं है राइट तो सिंपली आप चेक करो यूज़र लिस्ट डॉट लेंथ अगर इसकी लेंथ है ज़ीरो से ज़्यादा है तो आप क्या कर सकते हो, यहाँ पे एक मैप फ़ंक्शन यूज़ कर सकते हो राइट तो मैं यहाँ पे सिंपली यूज़ करता हूँ यूज़र लिस्ट डॉट मैप और ये हमें पता है कि कॉल बैक फ़ंक्शन हमें रिटर्न करने वाला है। सो, मैं यहाँ पे सिंपली लिख लेता हूँ आइटम और आइटम के अंदर हम लोग सिंपली पास कर सकते हैं यहाँ पे व्यू क्लोज कर सकते हैं व्यू को। और इवन अगर आप चाहते हो व्यू नहीं लगाना तो आप सिंपली टेक्स्ट भी लगा सकते हो, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। सिंपली टेक्स्ट लगा इसको क्लोज कर देते हैं। और यहाँ मैं सिंपली लिख देता हूँ आइटम डॉट नेम राइट अच्छा नेम इसके अंदर है नहीं I guess इसके अंदर फ़र्स्ट नेम है बट एक बार के लिए मैं सिंपली यहाँ पे लिख देता हूँ normal text as a text लिख देता हूँ नेम और ताकि एल्स कंडीशन भी इसकी अगर कुछ नहीं है लेंथ के अंदर तो यहाँ पे नल आ जाए तो मैं इसको ये भी लिख देता हूँ। तो एक बार के लिए फिर से चेक करते हैं हमारे यूआई के ऊपर क्या मिल रहा है। हाँ हमारे पास इतने सारे नेम लिखे हुए आ गए बिकॉज़ हम लोग डायरेक्टली नेम टेक्स्ट प्रिंट करवा दिया है। फ़र्स्ट नेम लास्ट नेम जो भी आपको प्रिंट करवाना है आप करवा सकते हो किस तरीके से। सिंपली लिखो यहाँ पे item dot first name all right और थोड़ा सा इसके ऊपर नाम थोड़े छोटे दिख रहे हैं, थोड़ा सा स्टाइल भी ऐड कर देता हूँ। स्टाइल इसमें कर देता हूँ। फॉन्ट साइज़ लेट से 18 कर देता हूँ एंड लेट सेव it तो अब आप देख सकते हो यहाँ पे हमारे पास पूरी लिस्ट के अंदर जितने भी नेम थे वो यहाँ पे रेंडर हो चुके हैं। और यहाँ पे आप चाहो तो फ्लैट लिस्ट भी यूज़ कर सकते हो सिलेक्शन लिस्ट भी यूज़ कर सकते हो, और बिकॉज़ अभी यहाँ पे स्क्रॉल नहीं हो रहा तो यहाँ पे एक स्क्रॉल व्यू भी लगा सकते हो ताकि प्रॉपरली स्क्रॉल हो जाए। ऑलराइट एंड जिस तरीके से हम लोगों ने यहाँ पे नेम डिस्प्ले कर दिया फ़र्स्ट नेम इस तरीके से आप बाकी प्रॉपर्टीज़ वगैरह को भी डिस्प्ले करवा सकते हो right so this is the last part छोटा सा पार्ट था। सारा का सारा कोड आपको गिटहब के ऊपर मिल जाएगा। जल्दी ही मैं लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर डाल दूंगा। और thank you so much for watching this video. अगर आप लोगों ने अब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करो। जल्दी ही इस चैनल के ऊपर जीरा ट्यूटोरियल की एक पूरी Playlist भी आने वाली है हिंदी के अंदर, और कोशिश करूँगा मैं इंग्लिश के अंदर भी लेके आ पाऊँ उसको। Thank you guys, thank you so much for watching this video.